कमसकार दोस्तों! आज की कहानी का नाम है बाज और चूजो की कहानी. एक गाओ में एक किसान रहता था. एक बार उसे कहीं से बाज का एक आंडा मिला. उस ने वह अंडा मुर्गी के आंडे के साथ रख दिया. मुर्गी उस आंडे को अन्या अंडो के साथ सेने लगी. कुछ दिनों में मुर्गी के अंडे में से चूजे निकल आये और बाज के अंडे में से बाज का बच्चा बाज का बच्चा चूजों के साथ पलने लगा, वह चूजों के साथ खाता पीता, खेलता, इधर उधर फुदकता बड़ा होने लगा, चूजों के साथ रहते हुए उससे क देखा देखी वह भी थोड़ी ही उचाय तक उड़ा और फिर वापस जमीन पर आ गया. उसका भी उचा उड़ने का मन करता, लेकिन जब वह सबको थोड़ी ही उचाय तक उड़ता देखता, तो वह भी उतनी ही उचाय तक उड़ता. ज्यादा उचा उड़ने की वह कोशिश ह नहीं करता था, एक दिन उसने उचे आकाश में एक बाज को उरते हुए देखा, इतनी उचाई पर उसने किसी पक्षी को पहली बार उरते हुए देखा था, उसे बड़ा अच्रज हुआ, उसने चूजो से पूछा, वो कौन है भाई, जो इतनी उचाई पर उर रहा है, कोई दूसरा पक्षी उसकी बराबरी नहीं कर सकता, यदि मैं भी उसके जैसा उरना चाहू तो, बाज के पूछा, कैसी बात करते हो, मत भूलो तुम एक चूजे हो, चाहे कितनी ही कोशिश कर लो, बाज जितना नहीं उर पाऊगे, इसलिए व्यर्थ में उचा उरने के बा बाज होने बावजूद वह पूरी जिंदगी मुर्गी के समान जीता रहा, सीक, सोच और दृष्टिकोन का हमारे जीवन पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है, हम सभी क्षमता और संभावनाओं से परिपूर्ण है, चाहे हम कैसी भी परिस्थिती में क्यूं नहों, हमे आवश्यकता है अपनी क्षमता पहचानने की और अपनी सोच तथा दृष्टिकोन को व्यापक बनाने की, हम स्वयम को चूजे समझेंगे तो चूजे ही बनेंगे और बाज समझेंगे, तो बाज बनेंगे, खुद को कम न समझें, अपनी क्षमता को सीमित न करें, बाज ब मैं आप से मिलूंगा जल्द ही एक नई इंट्रेस्टिंग स्टोरी के साथ तब तक के लिए नम्सकार